हेलो दोस्तों, मैं पूजा फिर से हाजिर हूँ एक नई रेसिपी लेकर। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे फ्रेंड्स मिठाई। तो इस मिठाई को आप फ्रेंड्स पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस मिठाई को आप फ्रेंड्स व्रत में बना सकते हैं, फेस्टिवल पे बना सकते हैं और फेस्टिवल की तो शुरुआत हो चुकी है फ्रेंड्स। तो फटाफट से आप इस मिठाई को बनाइए और स्टोर करके रख लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स फेस्टिवल चल रहा है तो गेस्ट का तो आना जाना लगा ही रहेगा। तो चलिए रेसिपी को हम शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाली जो घंटी आती है उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लें फ्रेंड्स। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ एक मिक्सी का जार लिया है, इसमें मैंने डाला है आधा कप चीनी, दस से पंद्रह हम इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स बादाम, दो हम डाल देंगे इसमें इलायची। तो बस इसे हमें क्या करना है फ्रेंड्स, एक फाइन पाउडर बनाना है। तो देखिए मैंने इसका पाउडर बना लिया है, बिल्कुल बारीक करना है फ्रेंड्स। देखिए बिल्कुल इस तरीके का हमें पाउडर बना लेना है। तो चलते हैं अब गैस की तरफ फ्रेंड्स। तो गैस पे मैंने एक कढ़ाई रख दी है, इसमें मैंने डाला है दो से तीन चम्मच देसी घी। तो घी को हम थोड़ा गर्म हो जाने देंगे। घी जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे एक कप दूध। तो मैंने रूम टेम्परेचर वाला दूध लिया था फ्रेंड्स। तो इसे हम थोड़ा गर्म हो जाने देंगे। तो गर्म जैसे ही हो जाएगा इसमें हम डालेंगे दो कप मिल्क पाउडर। तो पहले मैं एक कप डाल रही हूँ फ्रेंड्स, और कंटिन्यू चलाते हुए आप इसे डालिएगा क्योंकि लम्स ना पड़े इस वजह से। तो दूसरा कप भी हम इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स, और इसे कंटिन्यू चलाते रहिएगा, नहीं तो गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो ये दूध पाउडर हमने फ्रेंड्स लगभग ढाई सौ ग्राम डाला है। अब ढाई सौ ग्राम मिल्क पाउडर से आप पाँच सौ ग्राम मिठाई बनाकर तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो इसे कंटिन्यू चलाते हुए पका लीजिएगा। तो देखिए जैसे ही ये पकने लगेगा, थोड़ा गाढ़ा होने लगेगा। तो गाढ़ा जैसे ही हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे फ्रेंड्स एक कप नारियल का पाउडर, कोकोनट पाउडर हम डालेंगे और इसे भी हम कंटिन्यू चलाते हुए इसे हम पका लेंगे। और इस मिक्सचर को तैयार होने में फ्रेंड्स लगभग चार से पाँच मिनट लग जाते हैं। और ये जैसे जैसे पकेगा ये इसका डो बिल्कुल मावे जैसा हो जाएगा फ्रेंड्स। अब हमने जो पाउडर बनाया था चीनी और बादाम का, तो वो हम डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे और इसे चलाते हुए ही हम डालेंगे फ्रेंड्स। और बस अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स और इसे कंटिन्यू चलाते हुए फ्रेंड्स इसे हम तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। और ये जैसे जैसे पकेगा, जैसे जैसे ये गाढ़ा होगा, बिल्कुल मावा जैसा हो जाएगा ये फ्रेंड्स। और गैस का फ्लेम आप बिल्कुल मीडियम रखिएगा। बस आप इसे चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए पका लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स तीन मिनट हो चुका है। इसे हम दो मिनट के लिए और पकाएंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट और हो चुका है और ये बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। देखिए कढ़ाई बिल्कुल छोड़ रहा है। तो बस इसे हम उतार लेते हैं और इसे हम ठंडा कर लेते हैं। तो ठंडा करने के लिए मैंने यहाँ एक प्लेट में इसे निकाल देती हूँ ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा और फिर हम इसकी मिठाई बनाना स्टार्ट करेंगे। आप इसे निकाल के पंखे के नीचे आप इसे रख दीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। हाथों में थोड़ा सा घी लगा लीजिएगा और बस इसमें से थोड़ा सा पोर्शन हम लेंगे और बस इसे गोल गोल हम मिठाई का शेप देते हुए इसे हम गोल गोल कर लेंगे। तो डिज़ाइन आप अपने हिसाब से बना सकते हैं फ्रेंड्स, लंबे में भी बना सकते हैं, गोल में भी बना सकते हैं। तो जैसा आपको डिज़ाइन पसंद हो फ्रेंड्स, आप उसी तरीके से मिठाई बना लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारा मिठाई बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस पर थोड़ा सा पिस्ता डालकर हम गार्निश कर लेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा क्योंकि मिठाई का थोड़ा लुक चेंज हो जाएगा, बहुत ही प्यारा लुक आ जाता है इससे गार्निश कर लेने पे। और बस गार्निश करने के बाद 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम फ्रिज में रख देंगे फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, 10 से 15 मिनट मैंने फ्रिज में रखा था। अब मैं आपको मिठाई को उठाकर दिखा रही हूँ फ्रेंड्स हाथों में। देखिए कितना अच्छा लुक आया है फ्रेंड्स। तो मैं आपको तोड़कर भी दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। देखिए कितना सॉफ्ट बना है, बिल्कुल मावे जैसा ये मिठाई बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है। देखिए मैं आपको बिल्कुल अच्छे से तोड़कर दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, ये मिठाई बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। एक बार इस मिठाई को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आप इस मिठाई को व्रत में बना सकते हैं, फेस्टिवल भी चल रहा है तो फेस्टिवल में भी बनाकर स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं और जब भी कोई गेस्ट आए तो आप इसे फटाफट से सर्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो घंटी आती है उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। Thank you.